दिशा क्लासे से जुड़े सभी एस्पिरेंट को दिशा क्लासे की तरप से महरा नमशकार हर्याना सिविल सर्विस 11 फरवरी 2024 कि आपके एड्मिट कार्ड के दो लिंक जारी हुए हैं तो दोनों लिंक की मैं बात करूँ तो दोनों लिंक में कोई खास नहीं है तो उनके option के लिए enter mobile number और फिर capture code जो था उसको जारी कर दिया गए तो ताकि आप अपना admit card अराम से download कर ले तो जितना मुझे पता है अभी तक किसी बच्चे को दिकत नहीं आ रही सभी के admit card download हो गए है center बहुत दूर है तो देखे इस form के notification के समय मैंने आपको बताया था क्यूंकि पिछली दोनों बरतियों के center 200 से 300 km दूर रहे थे तो ये मतलब अरियाना के एक किनारे से दूसरे किनारे पर फेंग दिया था हलांकि दिल्ली के बच्चों को कुछ फायदा मिला था जिनको करनाल सोनिपत परनिपत में center मिल गए थे तो लेकिन बाकी सभी को दूर center मिले थे पिछली बार भी ये दिक्कत मैसूस किये थी जो single girl है या जिनके छोटे बच्चें वो महिला है या दिव्यांग इस तरह की काफी category में दिक्कत थी तो इसका कुछ नहीं किया जा सकता आपने वागा जो टेलिग्राम चैनल है उस पर भी आपने देखा बच्चे कमेंट कर रहे हैं कि माननी ओप मुख्यमंतरी जी से निवेद्धन करें करनाल सांसच जी से निवेद्धन करें मुख्यमंतरी जी को तहीं देखी ये छोड़ छोड़ी चीज़ों पर कोई सुनवाई नहीं करता है हप्यसी का काम है एक्जाम कंडेक्ट कराना मैं तो कहता हूँ अगर इतनी दो सेंटर देने पर पिछले दो बार की तरह अगर फेर एक्जाम हो जगता है जिसमें पेपर आउट होने की कोई गुंजाइश ना हो तो ये कोई बड़ी मुश्किल टफ तास्क नहीं है थोड़े से ग्रूपों में आप एक्टिवेट हो ये देखिए लड़कें को तो साफ़जानी बरतने की ज़्यादा हो शकता है लड़के तो एक शेहर के अंदर एक सेम सेंटर के पांचार लड़के मिलना कोई बड़ी बात नहीं है काफी बड़ी संख्या में अब्यारती शामिल हुए है तो आप जोईट में कोई भी विकल करके भी जा सकते हैं पहले वाली शाम को एक दिन पहले पहुंचना सरवोत्तम है एक जो दूसरा मेत्वपून सवाल था कि कितने सवाल अटेम्ट करें ये बच्चे बार बार कमेंट सेक्शन में पूछ रहे थे तो कितने सवाल का देखे मेरी तरफ से 75 पलस आपका एक लिस्ट अटेम्ट होना चाहिए क्योंकि एक से तीन सवाल ऐसे होते हैं जो परिक्शा होल के स्ट्रेस की वज़े से गलत हो जाते हैं जैसे एक्जाम होल से बार आके आप सवालों को दुबारा पढ़ते हैं तो आपको पता चल जाता हो ये पुछा था और मैंने वालतों में इतना दिमाख लगाया है ये तो इसका सिद्धा सा उत्तर ये पढ़ाता तो इस तरह के सवाल गलत हो जाते हैं कट ओफ एच्पीसी डिस्कलोज नहीं करता जिसकी बहुत बड़ा खामिया जाईए है कि कितने सवाल करें को लेके बच्चे गंफ्यूज रहते हैं दूसरा मैं हच्पीसी का रजल्ट है वो विदिन सेवन टू टेन डे जा जाएगा इसलिए को जाता है इस बार परिशानी वाली बात नहीं होगी कुछ सवालों को लेके जरूर चलेंज वो हर बार होता है यह एच्पीसीस परकिरिया से निपटना सीख चुकी है तो मैं फिर से कह रहा हूँ सेंटर दूर हैंगे यह बात मैंने आपको कह दी थी परी की कटोफ नहीं बताई जाएगी लेकिन फिल भी आप मानके चलिए 65 प्लस के जो केंडिडेट होंगे वो कुन मिला के सेफ कंडिशन के आसपास होंगे क्योंकि पिछली दो बार के जो हमने पेपर देखे काफी एक्स्ट्रीम टफ आए और उन पेपर में अगर इतना अच्छा स्कोर है तो नो डाउट इतनी को कट आफ जानी ही चाहिए पेपर का क्या रहेगा अगर कुछ लेवल आसान होता है तो ये 65 बढ़ के 75 भी हो सकता है और अगर टफ हो गया तो ये ज़्यादा ज़्यादा 63 62 हो जाएगा इससे ज़्यादा ये नीचे नहीं जाता तो जनरल के में बात करूं बाकि सभी केटेगरेज में जो थोड़ा सा गैप जनरली होता है वो उसी पैटर्न को उमीद कर रहे है कि फॉलो किया जाएगा तो एक तो आप 75 पलस सवाल कीजिए सेंटर दूर आगे जिसको बदलने की गुंजाईस लगबग नगन्या है आप बुरा ना मानिये लेकिन आपको विवस्ता करनी होगी अपने पिता को भाई को जो मही लाएं पती को जिनके पास छोटे बच्चे हैं या परिवार में से किसी रिष्टेदार को जिसके साथ वो कमफटेबल रह सकें अग्जाम में उनको लेके जाना पड़ेगा आपको यह हर बार होता है तो यह कोई नहीं अनोखी बात नहीं है तो इन चीज़ों मैं अपनी उर्जा वेश्ट ना करें कुई करिवीजन करें तेजी से पड़ें साथ दिन का समय आज से ठीक बात करूं मैं अगले सात्वे दिन बात इस विक आज संडे और नेक्स संडे को जब हम बात कर रहे होंगे तो लग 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 कट ओफ के लिए बात चीज़ शुरू हो चुकी होगी और से सेट का फेपर चल रहा होगा तो बहुत सारी चीज़ें होगी जो हम आगे करते रहेंगे आपके कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पोच सकते हैं वीडियो में तक जुड़े रहने के लिए धन्यवाद आपका दिन शुब हो